हेलो एवरीवन, कैसे हो आप सब? उम्मीद करती हूँ कि आप सब बिल्कुल अच्छे होंगे और बहुत खुश होंगे। आप सभी का आपके अपने चैनल S.K Vlogs में बहुत बहुत स्वागत है। तो फ्रेंड्स, सबसे पहले आप सभी को मेरी राम राम। ये शाम के सात बजे का टाइम है। आज मैं अपना इवनिंग रूटीन आप सबके साथ शेयर कर रही हूँ और आज रात के खाने में बनाऊंगी हरी दाल और चावल की खिचड़ी। वैसे खिचड़ी विशाल और विशाल के पापा जी को बिल्कुल भी पसंद नहीं है। ये दोनों तो खिचड़ी का नाम सुनते ही दूर बैठ जाते हैं, बोलेंगे कि खिचड़ी भी कोई खाने की होती है, खिचड़ी को तो मरीज लोग खाते हैं। लेकिन अनुज, मैं और अनुज की दादी, हम तीनों को खिचड़ी खाना बहुत पसंद है। मुझे तो अच्छी लगती है खाने में। और काफ़ी दिन हो गए थे मैंने खिचड़ी बनाई भी नहीं थी, तो सोचा कि चलो आज मैं खिचड़ी बना लेती हूँ, क्योंकि सुबह की दो कटोरी सब्जी रखी हुई है। तो मैंने सोचा कि सब्ज़ी को गर्म कर दूंगी, ये दोनों पापा बेटा फिर रोटी खा लेंगे, मैं इन दोनों के लिए रोटी बना दूंगी और हम तीनों के लिए खिचड़ी हो जाएगी। तो उसी की मैं यहाँ पर तैयारी कर रही हूँ। और अभी चावल लिए हैं मैंने, लगभग छोटी कटोरी है, एक कटोरी, और एक कटोरी से थोड़ी सी कम मैंने हरी दाल डाली, क्योंकि मैं इसमें दाल ज़्यादा डालती हूँ तभी मुझे ये खाने में ज़्यादा अच्छी लगती है। तो वैसे तो चावल साफ़ ही हैं, क्योंकि मैं पैकिंग वाले चावल और दाल मंगवाती हूँ ना, तो इसमें कंकर वगैरह नहीं होते हैं, ये बिल्कुल साफ़ ही होती है। लेकिन फिर भी मैं एक बार चेक कर लेती हूँ कि कहीं कोई कुछ हो इसके अंदर, तो एक बार उसको साफ़ ज़रूर कर लेती हूँ। और अभी इसको धो के और फिर मैं खिचड़ी बनने के लिए रख दूँगी। आज मैं रेसिपी शेयर नहीं की है मैंने, क्योंकि मैंने एक दो बार खिचड़ी की रेसिपी आप सबके साथ शेयर की हुई है। और अभी मैं साथ के साथ दूध को भी छान देती हूँ। और एक दो बहनों ने बीच बीच में पूछा भी है कि आप कितना दूध लेते हो और कहाँ से लाते हो। तो देखिए, हम चार किलो दूध लेते हैं और गांव है यहाँ पास में ही बड़वासनी, वहीं से ले आते हैं। काफ़ी अच्छा हमें दूध मिल जाता है। ये भैंस का दूध है चार के जी और बढ़िया दूध मिल जाता है। तीन चार दिन की मलाई उतार के मैं इसको जमा लेती हूँ तो काफ़ी अच्छा खासा मक्खन निकल आता है बच्चों के लिए। तो भगवान की कृपा से सब काम अच्छे से हो जाता है। और अब ये जो सुबह की सब्ज़ी है इसको मैं फ्राई पैन में डाल के रख लेती हूँ। जब खिचड़ी में सीटी लग जाएगी ना, तब इसको साथ के साथ मैं गर्म कर दूँगी। और अभी सुबह के जो मतलब बर्तन हैं वो भी सूख चुके हैं, उनको मैं सेट कर देती हूँ, क्योंकि चार साढ़े चार बजे जो चाय बनती है, दूध वगैरह पीते हैं बच्चे, वो सारे बर्तन अभी जूठे पड़े हैं, मैंने साफ़ नहीं किए हैं। तो पहले तो जो ये सुबह खाना खाने के बाद बर्तन साफ़ किए थे ना, ये सूख चुके हैं, इनको इनकी जगह पर सेट कर देती हूँ। वैसे तो जगह है रैंक में, अगर मैं चाहूँ तो ये वाले साफ़ करके उसी में लगा सकती हूँ, लेकिन कोई फ़ायदा नहीं होगा, क्योंकि गिल्ले बर्तन सूखे वालों के साथ में जाएंगे ना तो पहले वालों पर छींटे लग के और उन पे भी धब्बे से हो जाएंगे। इसलिए जो सूख चुके हैं उनको तो उनकी जगह पर सेट कर देती हूँ।
और ये जो सामने गाजर रखी हुई हैं, आज मंडी गए थे विशाल के पापा जी, मैंने पाँच किलो गाजर मंगवाई हैं क्योंकि सर्दी जा चुकी है लगभग और अभी गाजर भी कुछ दिन और मिलेंगी फिर तो ख़त्म हो जाएंगी। तो सोचा कि चलो लास्ट बार का गाजर पाक और बना देती हूँ बच्चों के लिए, बच्चे खा लेंगे, फिर तो अगली सर्दी आएगी तब कहीं गाजर आएंगी, तब जाके कहीं गाजर का हलवा बनेगा। और कुछ बहनें ना बीच बीच में पूछती हैं कि गाजर पाक या गाजर का हलवा, तो देखिए चीज़ एक ही होती है, चाहे इसको गाजर पाक बोलो चाहे गाजर का हलवा बोलो। तो ये मैं कल बनाऊंगी, आज तो नहीं बनाऊँ क्योंकि अब तो रात हो चुकी है, तो कल भी मैं दिन में इसकी तैयारी करूँगी तो सब काम करते करते रात ही हो जाएगी। तो अभी ये जो कुछ बर्तन है ना, इनको भी साथ के साथ मैं साफ़ कर देती हूँ। तो खिचड़ी में जो है ना सीटी आ गई थी, तो कुकर को तो मैंने हटा दिया है और गैस का फ्लेम लो करके एक चूल्हे पर मैंने सब्जी को गर्म करने के लिए रख दिया है। दूध को बॉयल होने में अभी थोड़ा सा टाइम लगेगा क्योंकि चार के जी दूध होता है तो फिर बॉयल होने में थोड़ा सा टाइम तो लगता है। और दूध को रख के मैं कहीं नहीं जाती हूँ, रसोई में ही काम करती रहती हूँ, क्योंकि क्या होता है ना, दूध में अगर थोड़ी सी भी इधर उधर ध्यान भटक जाए ना तो ये निकलते देर नहीं लगाता है, फिर ये निकल जाएगा। इसलिए मैं हमेशा जब दूध को गैस पे रखती हूँ ना तो जितने भी छोटे मोटे काम होते हैं ना रसोई के, वो साथ के साथ अपना करती रहती हूँ और उसमें ध्यान रखती हूँ कि कहीं निकल ना जाए। और अभी मैं बर्तन वगैरह साफ़ करूँगी तब तक सब्ज़ी गर्म हो जाएगी, दूध भी बॉयल हो जाएगा। और ये खिचड़ी तैयार हो चुकी है, तो रोटी बनाने से पहले ही मैं सासू माँ को खिचड़ी दे देती हूँ खाने के लिए, वो खा लेगी। अनुज को भी दे देती हूँ, वो भी खा लेगा। तो फिर मैं रोटी बना के और बाद में खुद खिचड़ी खा लूँगी। तो आप सब भी आइए, हरी दाल और चावल की बहुत ही स्वादिष्ट सी खिचड़ी बनाई है। पहले घी के साथ खा लीजिए और फिर दूध के साथ। खाने में काफ़ी अच्छी लगती है, हेल्दी भी होती है और ये खाना हल्का भी होता है, जल्दी से हजम हो जाता है। तो अभी मैंने खिचड़ी डाल दी है, सासू माँ को पहले दे आती हूँ और अभी मैंने साथ के साथ रोटी बनानी भी शुरू कर दी है। ये ब्लॉग वीडियो मिलेगी आप सभी को कल दोपहर तक, और कल है महाशिवरात्रि, तो आप सभी को महाशिवरात्रि पर्व की बहुत बहुत शुभकामनाएं। परमात्मा से यही प्रार्थना करती हूँ कि परमात्मा आप सभी को अच्छी सेहत बख्शे और आप सभी की सारी मनोकामनाएं पूरी हो जाएं, क्योंकि अच्छी सेहत ही सबसे बड़ी दौलत होती है। दुनिया की सारी दौलत एक तरफ और अच्छी सेहत एक तरफ, सबसे बड़ी दौलत अच्छी सेहत होती है। इसलिए आप सभी के अच्छे स्वास्थ्य की भगवान से कामना करती हूँ। आइए और रात का खाना खा लीजिए। आज की इस वीडियो का मैं यहीं पर एंड करती हूँ। बस छोटी सी वीडियो के साथ आप सबसे मिलने के लिए आई हूँ। वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए आप सभी को मेरा प्यार भरा नमस्कार। राधा स्वामी, राधे राधे, जय श्री राधे, बाय बाय।